हमें बस इनसाब चाहिए हमें कुछ भी नहीं चाहिए why ना किसी भी राजनिता से मतलब है बस हमें इनसाब चाहिए ओना मैंने कौलकता से M.I.B.S किया हैं तो मैं कॉंटेक्ट में हूँ अपने फ्रेंड से तो जिसको पकड़ा गया वो शायर दोशी है भी नहीं है पुलिस के लावा और कोई पाहीं नहीं पुलिस जो होती है वो स्टेट गौश्टरों को लगता है कि एक आरूपी नहीं है उसमें और भी आरूपी है जो वहां का एड्मिस्टरेशन चुपा रहा है पश्रिमंगाल के कूलकाता में जिस तरह से विवत्स घटना मेडिकल कॉलेज के अंदर हुई है उस घटना को लेकर के पूरे देश में डॉक्टर्स के अंदर रोश है उस घटना से पूरा डॉक्टर समाज दरह हुआ है कि जिस तरह से दिल्ली वाली निर्भया की जैसे उसक प्रेक्ति को पकड़ा गया है वो ही मुख आरोपी है वो ही कातिल है इसलिए मैं इस वक्त दिली के राम मनोहय लोहिया ऑस्मिटल में हूँ आप देख सकते हैं यहां की जो रेजिदेंट्स जो डॉक्तर्स हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके लावा इस तरफ मेरे यहां लोग बैट करके प्रोटेस्ट कर रहे हैं और वो लगातार मीडिया से बाचीत कर रहे हैं वा camera करहे हैं कि इस पूरे जो पूरा जो घटना क्रम है उसको लेकर के वो लगातार उनको यह उस्ष्छ रोगuben सर रौस्ता है और इसलिए यहां पर प्रोटेस्ट करने कि क्या मांगे हैं कि क्या मांगे हैं आप लोगों की पुलकाता में गटना हुई यहां पर किस तरह से मांगे आप लोगों को कि कि अधिनी इस तरह से अंडूद है कि सीवीआ जाए हमें बिलकुल वहां की सरकारों पर वहां के अध्मेस्ट्रेशन पर वहां की पुलिस सरकार पर बिलकुल विस्वास नहीं है क्योंकि शुर्वात में ही बिना कोई इंवस्ट्ीकेशन किये दॉक्तर को स्वेस्फोस सॉसेत कर दिया गया इसप्रेशन टेंडंशि बिता दिय गया है और सॉसाइड बिना इंवस्ट्ीकेशन किये ंधिन घंनों के अंदर तो मेरा सरकास अलूद है कि इस तरह लेकांग कि सेंटर प्रोटक्शन एक टोटन टॉंटी टू उसको लागू किया जाए और ज्यादा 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 मतलब सिकोर्टी बढ़ाए जाए जिससे कि हम लुगों को मतलब बिना वहे के हम लुग काम कर सके आपको लगता है जो कोलकाता में जिस तरह से जो गटना होई है उ कितनों न यह मतलब घुनोना काम किया है तो अभी बोल पाना कि जल्दबाजी में कि एक आरोपी है तो मुझे नहीं लगता है एक आरोपी इतना गीनोना जो कि दिल्ली में निरुवय कांड़ हुआ था इस तरह से कर सके दूसरी बात यह बंगाल की बात नहीं है अभी हमें बस इंसाब चाहिए हमें कुछ भी नहीं चाहिए ना हमें किसी राजनीती से मतलब है ना किसी भी राजनीता से मतलब है बस हमें इंसाब चाहिए हम डॉक्टर बस नहीं रुवांट करें अचा आपको भी लगता है कि जो खटना हुई उसमें जो आरोपी आपको लगत लगता है कि यह इतना जिस तरह से post-mortem report आई उससे लगता है कि एक आदमी कर सकता है या कुछ और भी हो सकते हैं और इंफस्को पकड़ा गया है मैंने कोलकता से एंबिस किया है तो मैं कॉंटक्स पकड़ा गया है वो शायद दूशी है भी नहीं बलकि बचाया जा रहा है एक बली के बकड़े को पकड़के जो आरोपी दो तीन घूंग रहे हैं वो खुले में घूंग रहे है और यह बहुत ही दुखत है कि हमारी सरकार जो हमें सपोर्ट एक महिला को सुरक्षा देने में नाकाम रही है और लीप पोती करने में लगी हुई है आपको क्या लगता अब बढ़ादी नहीं की है और हम चाहते हैं कि वह भी हमारी मांगें और यह मांगे जब तक पूरी नहीं होगी तब तक हम नहीं उटेंगे हमें बहुत दुख से कहना पड़ाए कि हमारे मरीजों को उसुविदा हो रही है लेकिन हमने इमर्जन से वाइबादित नहीं किय है और हम चाहते हैं कि वह भी हमारे सपोर्ट करें क्योंकि यह सी फिक दॉक्टर का मामला नहीं एक बहु बेटी एक महिला का मामला है आपको बताओं कि रामनोहर लोई है मैं करीब 30,000 से जादा मरीज यहां पर इलास कराते हैं और यह रेजिदेंस उनकी भरपूर मदद कर हैं वो सारी प्रभावित हैं आपको क्या लगता कोई administration से यहां मिलने आया आप अभी यहां पे तो अभी मैंने किसी administration को नहीं देखा है अगर RDA जो प्रेसिदेंट हैं उनसे कोई मिला हो तो मुझे नहीं पता है और हाँ यह है कि OPD और VOD में सिवाय जो है वो बादित हैं तो obviously patients को मुशिकिलों का सामना करना पड़ा है बट यह सिर्फ एक doctor का मामला नहीं है ना एक इंसान का मामला है एक महिला का मामला है तो हम मजबूर है हमारी मांगे अभी पूरी करते हैं अभी उठ जाएंगे हम नहीं चाहते हैं कि किसी स्वास्तिवास्ता को इस तरह से हम लेकिन सरकार अगर सुन नहीं रही तो हम क्या कर सकते हैं? यहां के जो डॉक्तर से हैं वो सारी अपनी चोड़ करके वह यहां पर बैठे हुए हैं और बैठने के साथ ही आकर के यहां पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और बैठ करके सभी लोग कुलकाता की जो लड़की थी जिसके साथ वो बिवत से कांड हुआ है वो कांड वहां पर उनके साथ खले हुए नजर आना चाहते हैं इसलिए आज पूरे देश में आपको बता दूँ कि चाहें यह आरेमल रामनोय लोहिया हॉस्पिटल की बात न साथ जो काम काज वो बुरी तरह से प्रभावित आपको बताते हैं कि ऑपीडी के अलावा किसी भी हॉस्पिटल में कुछ भी फिलहाल चल नहीं रहा है और चलने के साथ साथ जो प्रभाव है वो सिर्फ इमर्जिंसी भर से नहीं पूरा होता इसलिए जो डॉक्टर से जो डॉक्टरूज है जिनके ऊपर मरीश की देख रैक से ले करके उनके इलाज मल्हम पक्टी तक की जमयदारी होती है क्योंकि जो इस्पेस्विस्ट होते हैं वो विजिट करते हैं लेकिन जो देख रैक और जो बांकित प्रक्रिया होती है मरीश के साथ में वो यहीं का जो कांड हुआ है उसकी सीबी आई जाच और पूरी तरह से उस जितने भी कातिल है उस घटना में उन सब की गिरफ्तारी की ये लोग मांग कर रहे हैं फिरहाल रामनुहर लोई ऑस्पिटल से उल्ली दिवेदी वन इंडिया हिंदी